हलो वाइस वेलकम ओल कैसी हो सर्वाइंड गाइस मैं आज दो अपना केडियर मोट का 14 नंबर एपिसोट लेके मेरे भाई हैं हम लोग आज खेलने वाले हैं के पीपी के साथ क्लब 3-day के मुकाबला मेरे भाई और साथ दिन में मैच है तो आई लोग पहले हम लोग जिम ट्रे के बाद भाई साहब जिस चीज का था आप लोगों को इंतजार और मेरे को फाइनली वो चीज आ चुका है मेरे साहब भाई यार बोलती बंद हो गया यार बेंगॉल क्रिकेट चलिए भाई साहब ओके ओके डाइरेक्ट हैं एक सिकंड डाइरेक्ट स्टेट का मैच और भाई यह क्या है भाई डाइरेक्ट स्टेट का सिलेक्शन डाइरेक्ट मैच ओ भाई मजद आएगा बाई लेट्स गो यह तो अनेक्सपेक्टेट था कि भाई साहब डाइरेक्ट यहाँ पर डेब्यू हो जाएगा और अम लोग खेलने वाले हैं इडिन गारिन्स क्रिक बाइशन हो जाएगा और कि सावा जाइमत दिख रहे हैं यहां पर बेंगल में बाकी तो आकास दिप भी दिखा है बाकी यह जो नहीं मिल रहा है भाई लोग मैं अगले जो एपिसोड आने बाला है तब तक मैं डाउनलोड कर लोंगा तो स्टेट के टीम है बट यार भाई यह क्या हो गया भाई अचानक से सीधा चलो भाई टॉस उत्तरा खंड उंदर टॉस हम लोग टॉस हार चुके हैं यार हम में पता हो दा तो पहले टीम डाउनलोड कर लेते हैं बट कोई बात नहीं है चलो पहला मैच खेली लेते हैं बैटिंग मिला है लेट सेकंड डाउन बाई डेविउ हो गया भाई लेट्स गो ओके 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 और भाई साहाव बेंगॉल के लिए डेविउ मेरे भाई लेट्स को 48 ओवर में 230 242 और हमें मिला है बैटिंग पहला बॉल मित्टल का और डिफेंस के साथ शुरुआ तो यार मतला हमने सोचा नहीं त्यार अजी ट्रोफी का डेवियो हो जाएगा आज के दिन में यह तो में पता ही नहीं था फायद पहला वॉल ओके पहला वॉल फायद का भाई साव और पहला रन मेरे भाई लेट्स को मेरे साथ खिलर राम पॉल ओके शॉट पीच बॉल हम लोग आवर्ट करेंगे यहर मुझे लग बड़िया टाइमिंग है क्या चौका तो नहीं मिलेगा बट दो रन मिल जाएगा मेरे भाई चलो रामपल भाई 144 पे खेल रहे हैं ओके राफ़र्टी इस बाक मोस्ट अब द जो प्लियर है न सारे मिडियम पेसर ही है अभी तक ओके इसे नहीं खेलना हम है शॉट है टाइम प्रिंग तो राली हो गया बट सिंगल तो चुडा लेंगे आपर उके मुस्ताफा मोनागन लेफ्ट अम स्पिनर के सिंगल भी लिए हारा निया रामपल देखते कैसा बोलर है नॉर्मल स्पिनर है थैंक यू भाई पैड़ो पे बॉल भी दिया है हम सिंगल लिया है आपर फिर सा चुक है मेतल ओके शौट पीच बॉल को हम थोरा average करेंगे इस एपिसोट का लाइक गोल एक बार पॉस्त करकी व Chicago लास्ट القल युज नहीं हो पाया शो इसलिए नहीं भाई लोग इस एपिसोट का भी लाइक औल सेम धाई अजार मेरे वाई सन और अगर आप लोग कर देते हो तो अगर चार दिन के अंदर एक और एपिसोड अगर नहीं होता तो थोड़ों वेट करना पड़ेगा इस बार गैप मिला है और क्या यह मुझे पहला चौका मिलेगा सर पहला चौका विबेग भाई का नाइस अभी तक अच्छा टाइम किया भाई इसका बॉल ही नहीं आ रहा भाई एक सो बारा किलो मिटर में बॉल कर रहा है टकला अबे फायाद भाई यार खाये नहीं गया कुछ ब्रेक्फर्स्ट में इस बार मैंने थोड़ा वेट किया बॉल के लिए और क्या यह चौका मिलेगा यह सर सेकेंड पूर बहुत बढ़िया शॉट इस शॉट का रिपल दिखाता है टाइमिंग देखो सिर्फ टाइमिंग देखो वाइट बॉल यार मुझे लग रहा ना यह डवल ड्रॉप करके जाएगा इसका बॉल साला बॉल ही नहीं आ रहा है टकले का अब टकले थोड़ा जान लगा यार अब भग यार भाई सीधा हाथ में मार दिया ब्रिलियंट रि यार भाई साले टकले अच्छा खेल रहा था मैं यार इदर फिल्डर लगा दिया यार मैं लॉफ्टेड ही खेल ले था भाई से अच्छा दो ये इसी दिन का तो था इंतिजार सर इसी दिन का तो था इंतिजार फिल्ड सेट करते हैं चले भाई मैंने फिल्ड सेट किया है लेट सी नौ ओवर में 36 पर वन और यार हमारा टीम तो देखो भाई बढ़ा तावर तोट टीम है भाई 494 रन मारे भाई और ये भी मतलब नकली टीम अक्षए रामपाल यार यह नाम ना जाना पैचाना सा लग रहा है पता निया आप लोग बता ना अगर आप लोग को पता हो तो उत्तरकंड का टीम में नागराजन ने एक प्लियार लग रहा है कि वह जाना पैचाना सा लगा नहीं लेट सी बालिंग करतें अगले अपिसोड तक हम सारे टीम डाउनलोड कर लेंगे मुझे सच में पता नहीं था कि अभी स्टेट डेबू हो जाएगा आज का ओ बॉल है बाउंस बेरी लो यार बाहर लेकर जाते बॉल है बॉल है बॉल है विवे बहुत प्यारा बॉल है तो हमना स्ट्रेट रखते हैं क्रॉस्सिम स्ट्रेट क्योंकि अभी तक हमने सारे स्विंग करा है एक सीधा रख के आते रहे गया मेरे भाई मुझे लग रहा है इसको थोड़ा बाहर रख के देखते हैं क्या पता बाहर का बॉल छिर्खारी करने जाए और आउट हो जाए ना मुझे एक आउफ के बाहर रखना है एक रखना परेगा आपके आख्री बॉल बोस खेल रहे हैं आपर है यह अच् यह बढ़िया बॉलता है यार क्या मेरा दूसरा मेडन आने वाला है यार मेडन से जाड़ा इंपोर्टेंट ना विकेट चाहिए मैडन ओवर फुल निंद करके फायदा नहीं है पेस तो मिल रहा है बढ़ हमें ना थोड़ा बाउंस चाहिए एक्स्ट्रा बाउंस अगर मि मिल सकता है यह लाइन लेंद अच्छा है उतना कुछ हरकत हुआ नहीं यार बॉलिंग में यार हम लोग बॉलिंग कर रहा है एक सो चालीस पर उन लोग का बॉलर था एक सो दस एक सो बीस हमने प्लेयर डाउनलोड करेंगे तो हो जाएगा फिर ओके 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 बॉलिंग चल चल रहा है ओके पांच वजच्छों के इसलिए साइथ थोरा लाइट को ओन किया गया पहली बार आपको यार नाइट का फिलिंग कि और यह लोग ना दो विकेट पर खेल रहा है 187 पर तो काफी बाटिंग फ्रेंडली पीछ है वाई कि चलो सेकन लिंग्स आरे मारा कौन है यार है यह फिल्डर कौन सा फिकोंडर है भाई कि अब यार अंदर दिखनी रहा कर तेम्हें है अब दो बार ऐसा हुआ यार एक बार थीग गया राज़ी बार ऐसा होगा क्या यह तो यह देखू या यह दिके Cayा यार यार प्रज़ कर यार इसको हटा यार यार से थौरा टेजरी के साथ यार अंदर लाते यह बड़ी आ बाल यह बढ़ी आ बेल्ला है फिर से बॉब और परेंच बताओ तो बॉब में कुछ भाप हो दो प्र्टि Shankar में कुछ हो तो साथ ओवर बॉलिंग कर चुका हूँ, 31 रन दिया हूँ, अभी तक कोई विकेट नहीं मिला मेरे को विकेट अभी भी धून रहे, सेट बैटस वान है न, बाहर का वाल छेरखारी कराना पड़ेगा चलाग भी है, भार कावल नहीं खेल लए है, एक कटर ट्राइ करके देखते है बोस को, यहां से इस एंगल के अंदर में, मरा प्लैन है कि अंदर की तरह आएगा, इंसाइड एज अगर इसका लगा पाया हम, तो मुझे न, उसके लिए गूड लेंद हिट करना पड़ेगा, न यहां पर, और यहां पर डे थ्री चालो उसका, यह लोग भी अच्छा बल लेवाजी किया रहे है, 268 for 6, थर्ड स्पेल का पहला बॉल, पिछ पर क्रैक नजर आ रहा है भाई साब, भाई इसने डेर सो मार दिया रहे है, बॉल, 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 यह अच्छा बॉल है, तेज की तरफ, इसने कुछ अलग कराना पड़ेगा, क्योंकि यह ना फुल सेट हो चुका अभी, या तो मुझे मोनाघन को बॉलिंग करना पड़ेगा, इसका विकेट लेना भी थोड़ा टफ है, और यह बहुत चालाक भी है, खेली निटा यार, यह बड़ी अवल है, नाइस, बोल्ड चाइडि लाइन, नाड ओवर, रही क्या खेला है रेस में, सत्तर ओवर में, टू सेवेंटी टू फोर सिक्स, बोस इस प्लेइंग, थोड़ा अंदर लाते हैं यहां से, कुछ नहीं हो रहा है, कुछ नहीं हो रहा हरकत, दो वल वाकी है, यहां से एक अंदर, यह अ नाइस पोली, ओके, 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 लग रहा है, खतम हो चुका है, और सेकेंड इनिंग्स में, ओ उनको से, मैच खतम हो गया, लिटरली मैच खतम हो गया वाई, देव्यू मैच, और राम पाल को मिला है, प्लियर अब दा मैच, सेकेंड इनिंग्स हमको बोल भी नहीं मिला, 97 पे लोग ओवर हो गये भाई, 320 बेंगल ओन बाई वन इनिंग्स, ओ भाई सहाब, मजा आ गया भाई, 77 रन से, अक्षा राम पाल, 200 मारे यार, हमारा डेवी उतना अच्छा नहीं हो यार, चलो कोई बात नहीं, लेट्स सी, एक और मैच, ओके, आसाम के साथ मैच है भाई, फ ट्राविलिंग ट्रेणिंग ट्रेणिंग भूल गया हम यार, बाहर में गया बाई, चलो कर दो, इस बार हम लोग आसाम में खेलने वाले है, आसाम का होम ग्राउंड पे, और, क्या हमें रियन पाराज देखने को मिलेगा, यार, तीम हमें ना डाउनलोड करना परेगा, लेना, क्योंकि टीम अपडेट करेंगे ना तभी मजा आएगा भाई, डियल प्लेयर जब होंगे ना, इसी के लिए तम लोग इंतिसाद कर रहे थे, असले, एक्शुले हमको पता भी नहीं है, कि कभ हमारा स्टेट का सिलेक्शन होगा, भाई, डाइक्ट स्टेट का सिलेक् मैच में उतना खास कुछ हुआ नहीं, सेकेंड मैच, फिल्डिंग सेट है, और फरस्ट चेंज में मैं आ चुका हूं, बॉलिंग में, हाँ, ये पीच अच्छा है, और फिल्ड भी नॉर्मली वर्ट ठीक है, कर सकते इस फिल्ड पे बोलिंग, करके देखते हैं, पहला वाल पिच के हमको था, इंतजार, तीसरा बॉल, ओ-ओ-ओ-ओ-ओ-ओ, ये बॉलिंग हो रहा है, सर, ये बॉलिंग हो रहा है, भाई, इसी के लिए तो इंतजार कर रहे थे, भाई, क्या बॉलिंग हो रहा है, सर, एक अंदर करें, क्या चार लगा तार, बाहर, एक अंदर लाते ह ओ भाई बाल लिटरली मुवमेंट कर रहा है भाई परने के बाद लेट स्विंग यहां पर दिखते हुए आप लोगो आखरी बॉल पहला ओवर का भाई लिटरली काटा मुर रहा है भाई चलो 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 पहला ओवर मेडल के साथ सुरुआत इस मैच में कुछ होने वाला है फिलिंग आ रहा है कि इस मैच में हम कुछ बड़ा कर सकते हैं अगर हम सही से बोलिंग करें तो दारा नाइस चलो मैंने फुरा फिल्ट को थोरा सा यहां पर चेंज किया है लेट सिय अपने इसाब से फुरा फिल्ट किया है और पहला एज एंद फाइन अफ पर फास्टेज या लगना चाहिए था किया में सुइंग है तो सुइंग का यूस करते है इसको बॉड़ी से बाहर लेकी जाते है बॉल कि दर के सथ खेला दार अच्छा खैल दूबे को देखते हैं चले भै दूबे दूबे को आउट सिंग फिर से बाहर लेकी जाते हैं हारे my दूबे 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 भाई दूबे भाई दूबे भाई समझ में नहीं आया क्या येस सर बॉल देखकी पता लग रहे कुछ ना विकेट हमारा स्टेट का दुवे लेट्स गो बेंगॉल के लिए मेरा पहला विकेट दारा को भी हम बार्थ से अंदर करते हैं स्विंग है तो स्विंग का यूज कर रहे है ओ भाई ये तुम मार दिया रहे ग्राउंड बढ़ा है लिटरली चौका मार दिया मेरा तीसरा ओवर चल रहा है राउंड डवीके लाके देख देखिते हैं यसे ये बार का बल अच्छा खेल रही है ये तारा तो इसे अंदर का बल एक ट्राइ कर के देखते हैं एक inn-swing yorkar भी ट्राइ कर के देखते हैं थोड़ा तेज फुल टेच्छके साथ साही हुआ हरामी अच्छा बोलिंग कर रहा है कि इंसान तुम साले हटा देती हुआ आउट है येस चल दूसरा विकेट हमें स्पेल से हटा आओगे बे डारा भाई 97 पे स्काट किये वाई अच्छा खेला मजा आ गया यार दूसरा विकेट सेकेट स्पेल का ओह हो चलो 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 पर आई नली भाई डेविवी पे उतना अच्छा नहीं हुआ मतलब पहला मैच पे बढ़ दूसरा माई मैच में तो मौज कर दिया भी तक मौज हाँ प्यारा भॉल प्यारा भॉल बैडड़न विकेट तो नहीं होगा क्या एक और विकेट ना आजाए मेड़न विकेट चलो इसको थोड़ा ना ओवर दो विकेट आगे करके देखते हैं चार अवर में दो विकेट नौरन देखे यह हुआ ना विवेग बॉलिंग बाहर एक तो बाहर लेके जाता है लेट सी क्या बादा बाहर का बॉल खेलने जाए और राजा को पहला बॉल के नाइस 49 पे खेल रहा है भाई राजा गोपालन खेल आरे खेला तो था बट उतना अभी ना मुवमेंट नहीं है यार 47 हो चुगा है ना अरे बाई एक काटर करके देखे लेट सी एक टू काटर करके देखता है ओ जा ओ लेफ्ट लोओन एजली थूट देखेपर हैं ओ बाई बहुत जादा हरकत हो रहा है इस पिछ पे गाट कैच ओ पीछे हो गया रहा है फिर से कप्तान ने बॉलिंग दिया है सामने है जोहाल इसका तो रीप्ले होना चाहिए वैसे मैंने विकेट का रीप्ले भी मैंने नहीं देखा है अभी मैंने डियलाइस करना बट कोई बात नहीं इस बॉल का तो रीप्ले होना चाहिए तो यह कहां कर दिया मैंने अबे यार फोकट का चार रन दे दिये लग रहा है अरे भाई क्या फिल्डर है रहे हैं पर भग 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 साले भग ना एक बार थोड़ा ट्राइट तो कर ले आखरी बॉल है मेरा प्लैन यह है कि हम उसको ना एकदम बाहर लेके जाएंगे वह भ अरे यार बॉल छोड़ दिया लिटरली यह यह वही फिल्डर है क्या इवी नाम का कोई था नल्ला लास्ट मैच में आशा ही कर रहा था तो पियरसन ना क्या नाम थे गए तो यह यह लग रहा है इसको लगता फिल्डिंग नहीं आता हाँ इस बंदे को फिल्डिंग नहीं बिल्कुल फिल्डिंग नहीं आता इसको इसको उधर रखो बिदेव चेंज अपिन फिल्ड ना तेजी के साथ अंदर की तरफ बॉड बॉल बहुत पुराना हो चुका है और लेट सी जोहाल को इस बार फुरा बाहर रखते हैं अगर खेलने गया हो नहीं रा कुछ तो यह डिफेंस काफी अच्छा कर रहा है राजा गोपालन यह बॉल खेल करीका है तो अरी बजगिया साले है मुझे लग रहा मेरा स्पेल खतम है हां मुझे लगा ऐसा ओके फिर से मिल गए हां पर कोई बात नहीं यहां पर क्लब वाला सीद नहीं है कि डायरेक्ट तो मॉल आउट ही कर दोगे वाई यहां पर बल्लेवाजी जानता है सामने वाला टीम फिर से आये हम बॉलिंग करने के लिए और राजा गोपालन और 96 28844 और नया बॉल के साथ स्विंग कराने का मज़ा जो है न वह आपको दिखाते हैं हम सर आउट स्विंग कराते हैं तेरेको संदल भाई यह बोल गहलना दो रहा हां आउट स्विंग बाहर की तरफ गांड और यह बोल या बोल कि यह नहीं टीस घॉद रहा है मेरा अच्छा वबर की सेंचुरी मार दिया उसमें एक का तो इसमें जैफिरी का लिए मैने दूसरे ने मार लिया सेंचुरी मुझे लग रहा है अब कुछ हरकत होने वाला है नया बॉल के साथ करा हो यार मेरे को थोड़ा स्पेल गुट शॉट यार गुट शॉट यार गुट शॉट गैप में मार दी हैं पर चौका नहीं होना चाहिए जल्दी फेक गिर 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 अबे यार नया बॉल के साथ और 353 फार फाइब वो सेंचुरियान आउट हो चुक है अब थोरा गियर भी तेवर भी बदल चुक है वाई गियर तेवर सब बदल चुक है इनका फेक भाई चले एक बात है कि हमको बॉलिंग तो मिल रहा है बट स्पेल नहीं दे रहा है रहा हमें ना एक लंबा स्पेल पसंद है लाइक पांच शे ओवर का लगातार स्पेल करा है हम से अरे अरे भाई दो रन भाग ले रहा है सामने से एक काम करते हो वर दो विकेट आके पावर्स का थुरा टेस्ट लेते हैं यह अच्छा बोले लेफ्ट लोन बाहर लेकिए जाते हैं यह चोड़ दिया वह विकेट का चांस बना है हम और यह कैची छोड़ दे भाई बहुत बढ़िया कि सिंपल क्याच था सिंपल भाई एकदम हाथ पर सिंपल क्याच वाई यह देखो सिंपल सा कैच था यहां पर यह इसने पकर नहीं पाए पीरस अधा के तू रामपाल वाई यार तुम से तो यह उमिद नहीं करते वाई यार ऐसी विकेट हमको कम मिल ड़ा यार उपर सी इतना बढ़िया चांस तो पे ले गाई भाई वो तुम उसको छोड़ दिये भाई उसका कैच संडाल 376 मार दिये भाई सरम करो तुम लोग थोड़ा कैच ड्रॉप करो सिंपल सा हो गया भाई क्लब लेविल हो गया स्टेट लेविल आ चुके हो लेविल बढ़ चुका है क्लासिक कवर ड्राइव फाइंस तो आता है तुमको हाँ खतम कर दो स्पेल ओके बैटिंग मिल गया हमें पता था मेरा स्पेल खतम है यार तीन विकेट था बट दो ही विकेट मिला पहला मैच में अटरा रन चला भाई दूसरा मैच बंलेवाजी मिल चुका हमको फाइनली और हमने उन्होंने कितना बनाया मैं एक बाद देखूंगा और पहले स्पीनर आ गया आपे उन्होंने बनाया हमने बोलिंग कि यह 16 ओवर और हमने दो विकेट लिए 45 रन दिये काफी अच्छा बोलिंग कि हमने इस मैच में तीन विकेट होता पड़ हुआ नहीं और यहां पर भाई कि राजा गोपालन सेंचुरी मारा एक को तो हमने 97 में घरवेज दिया दोनों ओपेनर को एक्शुली हमने आउट किया और बाकी यार वो सांडाल अच्छा रन मार के चला गया चलो कोई बाद चार सो पच्चीज रन मारे यार गुपता एक गुपता इस यह पहला बॉल ले गुपता जी कैसा लगा यह शॉट थोड़ा बता ना हमको ग्राउंड वरा है नहीं तो पक्का मैं बता रहा हूं इस चक्का था वारी चलिए सर सामने फिल्डर रखिया हम उसके उपर से मारेंगे थोड़ा मैं अपना नैचरल एबिलिटी के साथ मैं खेल रहा हूं ठीक है मुझे अगल लगा जो बॉल मारना है मैं मारू रखिया हटा दिया फिल्डर साले फिल्डर हटा दिया बोला अरी भूद मार रहा है यह तो दो चौका मार दिया पर बात नहीं और पिछ पे टर्न है देखके नजर आरा है फिर से ला दिया शॉट कवर के हम फिर से मार सकते इसको हम फिर से मारेंगे आप रखो फिल्डर सामने चोड़ दिया इनका भी लुलु फिल्डर है भाई लुलु फिल्डर इनके पास भी है अरे भाई तीन चौके तावर तोर अंदाज के साथ बल्लेवाजी बॉल दिखा नहीं लग रहा इसको 12 रन पांच बॉल में 12 शौट अभी वेक अगरवाल दो वल बाकी है इसको खेलने मिला है और एडवीन मेरे साथ खेलते हुए आर्चर का एक्शन ठैंक यू अगरवाल भाई हम तो अपने अंडाज में खेलने वाले सर थर्टी वट के अंदर फिल्डर तम उसके उपर से पेलेंगे सर एक और थोड़ा स्टार्ट किये है पेलने के साथ नो बॉल में 20 अलग लेविल का वल्ले वाजी होते हुए आपर अगरवाल भाई इस बार आप साइट के बाहर बहुत ही बढ़िया टाइमिंग बड़ दो ही रन मिलेगा यहां पर ग्राउंड काफी बढ़ा है हम नब आपको साब बता रहे हैं हमें अगर शामने फिल्डर मिला तो उसके उपर से खेलने वाले हैं अगर मुझे जगा मिला तो तो यह संपी ठीक है तो हम अगर थोरा सा सफिल करें और हम इधर से पेल दिये तो हमें कोई बुरा नहीं लगेगा सर कोई बुरा नहीं लगेगा यहां पर हमने वो शॉट खेलने नहीं गया था हमने उधर मारने गया था बड़ यहां पर टाइमिंग अच्छा हुआ तो हमने मिड़ान क मत करो यार चलिए परफेक्ट लिए लास्ट बार मैंने गल्टी किया था सर ग्राउंडेट खेल किया तो भाई हाडूडू के लड़ा है वाई वाई मैंचली पकर रही है तो सम्तावर तो रिनिंग्स यहां पे और गुपता इस वैक लेट सी ओ यह अच्छा बॉल था नाइस सिंगेल ही मिलेगा मुझे लग रहा है चलो भाई मेरा स्टेट का अभी तक का हाई स्कोर सामने आ चुके है गरवाल 16 वाल में 31 पे वल्लेवाजी कर रहा हूं मैं और यह टाइमिंग बहुत जवरदस्त हुआ है बट यार ग्राउंड इतना ब यह शॉट है शॉट है शॉट है ग्राउंड इतना वरा है चौका नहीं जाएगा हमको पता है दो ही रन मिलने वाला है 37 में पहुँच चुके हूं पचास रन का पार्टनर्शिप बीसी के साथ बहुत बढ़िया वल्लेवाजी किया हूं 21 बॉल में 37 नाइस इस बार ऑपसाइड बढ़िया कोवर ड्राइट था बट फिल्डर है हुड़सन हुड़सन इस यर दो ओवर में 7 रन दिया है मिडियम पेसर है पहला बॉल देख लेते हैं नहीं आएगा इसका बॉल समझ गया वई इसका पेस तु आरा कि लाइकिस इसको मैं क्या बोलू और बर्ट इधर केल सकते इसको मैं गर भॉल मिला तो हाँ पर नदो चलबाई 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 बढ़िया शॉट नाइस इस बार कट किया है पर्फिक टाइमिंग बहुत बढ़िया कट यार ग्राउंड इतना बढ़ा है तीम रन तो मिल सकता है ना में ओ फिल्ड मिस भी कर रहे हैं आपे बटीन ही मिलेगा उससे जादा नहीं 42 में पहुंच चुके हम 26 वाल में 42 गुपता इस बैक चार ओवर में 15 रन शॉट यार शॉट बहुत प्यारा सिंगल डवल मिल सकता है का ना सिंगल ही मिलेगा और आप लोग बताना मैं क्या इस इंटेंट के साथ ही खेलू क्या मुझे नॉर्मल इंटेंट के साथ खेलना चाह घ्यार बताये जाये तो रहन भी बन रहे बाई प्रतेश्ट मैच की तरह मैं नहीं खेल रहा हूं वह मैं थोड़ा अग्रेशिव खेल रहा हूं बट इसमें रन बन रहे आल्टीमेट लिए रन चाहिए ना उसकी साथ से नाइस शॉट मैं ग्राउंडेट ही खेलूंगा बट हम उतना टुक टुक नहीं करने वाले बाल मिला था हम पेल देंगे वाई 47 पहला 50 के बहुत पास शॉट मिड्विकेट है उसके उपर से खेल सकते बट उतना हमको रिस्क लेनी की जरूरत नहीं शॉट विवेक शॉट यार यह चौका ना जाए तो मैं नहीं खेल रहा चौका मार के 50 क्रिकेट 22 में कारनावा चलू हुआ था 24 में भी चल रहा है 30 बोल में 8 चौके 51 रन पहला 50 मेरा बेंगॉल के लिए रंजी ट्रॉफिय में अनी सोवर थीन बॉल में 98 फॉट टू लवल लवल के ओके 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 आ इंसाइद लाइन पूल दवे मिड्विकेट कच अधा बंदा कैच ही कर लिया दारा हरामी इतना बढ़िया एक इनिंग्स थर्टी टू बोल में यार हमने थोरा हर्वरी कर दिया लग लग रहा है लेट सी ओल आउट हो गया क्या टीम असाम फिर से बलने बाजी कि भाई क्या हुआ भाई क्या हुआ यह है एक मैच में दो विकेट और डे थ्री चल रहा है यहां पर यह लोग फिर से सेकेंड इनिंग्स चालू हुआ और हमको आठ विकेट गिरने के बाद बॉल मिला है हमारे टीम बना पाया 335 अच्छा में टार्गेट मिलने वाला इसके बाद हमने अच्छा बल्ले बाजी गिया 32 बॉल में 51 पहला 50 हमारा टीम के लिए पहला मैच में भी अच्छा ही खेल रहे थे बट यार नॉर्मली बेकार आउट हो गया मैं लीड बाई 265 अच्छा 265 का टार्गेट अभी तक बन चुक है चलो पहला बॉल मेरा इस मैच का नाइस दो विकेट मिला था फर्स्ट इनिं है भाई भाई साहाब कि विकेट अब दरे तो नहीं बोल सकता बट यह बॉल अब दरे तो जरूर है सर ओ भाई कि क्या बॉल था यार यह दूबे भाई दूबे भाई का तो फट के चार हो गया बॉल देखके मेडें ओवर के साथ शुड़ाद बढ़ भी मेडें नहीं चाहिए दो विकेट भागी है पता नहीं खतम हो जाएगा कि नहीं 183 पता नहीं यार माधे टाइम कभी स्टार्टिंग में दे रहा है बॉल कभी आठ विकेट गिरने के बाद दे रहा है आउट वह यह तो प्लम है बाई चलो एक विकेट मेरे नाम टोटल तीम विकेट मिला है पचास रन वार दिये है अब हो रहा है डेविव लग रहा है प अजिए कर रहा है अजिए अखेंगा लग्व टेर्म करके क्या पायदा बेटे मार ना मार ने मार कर दिखा ना भाई अब्धिए अभी डिफेंस करके क्या फायदा होगा तेरे गो बॉल कुछ बाउंस नहीं बाई गुड लिंद बाई आदा बाउंस भी नहीं मिल रहा आक्रिविकेट क्या हम ही मिले गार क्या मुझे ही मिलने वाला आक्रिविकेट नाइस कोशिश करते हैं ना सिंगल मेला आप है दो रन भाग रहा है अब फोकट में दो रन ले लिया यह लीड बहुत चुगेगा भाई लास्ट इनिंग में चेज है भाई तीन सो रन का करीब इन्हों ने लीड बना लिया कैच क्लासिक कवर ड्राइब फाइंस दील के खेल रहे हैं बड़ा ग्राउंड है तो एक ही रन मिलने वाला ग्राउंड बहुत बरा यार यह बता नहीं यह आई तिंग यह को यह उस्ट्रेलिया का ग्राउंड है इन्होंने कॉपी करके असाम बना दिया और यहां पे खतम हो चुक है बैटिंग में लिया थर्टी फोर में दो विकट गिर चुक है अवरेस 34 का पहला 50 आचुक है लेट्स सी टार्गेट कितना है बता ना कोई 192 पर अलाउट हो चुक है हमें सिर्फ तीन ओबर बॉलिंग मिला पांच रन देके दो मेड़न एक विकट टोटल इस मैच में हमें 283 का टार्गेट स्विंग के साथ खेले है पहला बॉल फेस किये है बहतरीन स्ट्रेट ड्राइब और दो रन के साथ सुरुआत धिरे धिरे बल्लेवाजी करना पड़ेगा शॉट है विवेक बहुत सही टाइम हुआ क्या ये चौका मिलेगा हमें बहुत बढ़िया टाइमिंग है सर इस ग्र कि ओ भाई यार मेरे हिसाब से तो यह शॉट अब दड़ी है आप लोग बता ना आपकी हिसाब से ओके गुपता जी जियर लास्ट डे हो रहा है तो इसको स्पिन मिलेगा तो हमें पहले से पता है थालका स्पिन मिलने वाला है ओके तो आराम से खेलना है उत्तना जादा प्रोसेस आप लोगे साथ पैर में बॉल मिला फिल्डर नहीं चौका फेल दिये गुपता भाई आई अच्छा बोल है डिफेंस भी थोड़ा देख के करना है भाई डिफेंस करके हमें आउट नहीं होना भाई सच बता रहा हूं तुम लोगो डिफेंस करके ना हमें आउट नहीं होना सर अभी बोला था मैं अभी इस बॉल को तुम डिफेंस नहीं करोगे तो क्या करोगे यार हर बॉल में ड्राइब करना पर रहा है क्या सीन है यार थैंक यू बैर पे बॉल मुझे लॉफ्टेट खेलना चाहिए था ओके न्यू बॉलर इस यर दुबे दुबे इस यर थोड़ा पेस मिलेगा इसमें और हमारा पूरा मिड़ी केट शेत्र पूरा खाली है तो हम आराम से इदर में केलेंगे वाली आराम से रन बनाने वाले हैं लास्ट इनिंग्स का चेज हो रहा है हमें टार्गेट से मतलब है ठीक है शौर्ट ए गाफ नहीं मिला दे अशोग गुपता बैक बारा वल में अटरा पे हम बले वाजी कर रहे है ना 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 नहीं मिले गई है इसका फिल्ड प्लेस्मेंट काफी अच्छा है इसने अच्छा फिल्ड सेट किया बट यहाँ खाली है अगर हमें पैर में बॉल मिला था हम इधर खेल सकते थैंक यू अशोग गुपता थैंक यू भाई ऐसी डालते रहे है तो और दो तीन और इज़र फिल्डर मत रखिये पुरा नला है तू भाई भाई लेकसाइड फिल्डर ना रखे लेकसाइड ही हमको बॉल दे रहा है तो हम क्या छोड़ देंगे क्या तरे को शौड़ मैंने एक चीज़ पहला मैंस देखो मैं थोड़ा डिफेंसिव माइंड सेट के साथ खेला था तो हमने बॉल जादा लिये बट रन उतना मार नहीं पाए बट लगातार दो मैंच यहां पर मैं खेल रहा हूं लास्ट मैंच में पचास यहां पर चौवीज में पहुच गया हम मतलब यहां पर ऐसा नहीं है कि मारने जा रहा हूं मैं बस खेल रहा हूं अकॉडिंग तुदा बॉल थोड़ा ड्राइब बगरा कर रहा हूं तरह बल में 26 इसके उपर खेल सकते हैं बड उतना अटक की ज़रुवत नहीं कि थैट में आब और यहां था पार्या भांच आट फ्राइब मैंच में अगया जाता ह reasonable जो एन इतना नाय दी सैंडेया में मैया थोटा है शे एंडिया मिग्लें एम भी पांच द्वज़ने में सूरज ना चला जाता आ यहां पैंजने यांप सामाश करारा हों सॉन्ह में नहीं आता बट कोई बात नहीं लाइट जल रहा है आप लोग को देखने में मजा रहा होगा दूबे इस यह थैंक यू दूबे हमने तो बोली दिया था सर अगर आप इदर फिल्डर नहीं रखोगे तो हमें सफिल करके ज्यादा हमें शॉट पसंद है अक्च्वली सफिल करक यह शॉट खेलने में दूबे भाई हमें इससे ना प्रॉब्लम नहीं होता है बहुत मारे अक्री के 22 में हमने इस शॉट फिर से कर इस बार पावर भी है पुल किया है एक और चौका भाई मुझे तो अपना अगरेसिव बैटी भी पसंद आ रहा है भाई अक्री बॉल है य बोल के खेलता है बोल के बट्रों पर क्याप में ढूंद पाया है अशो गुपता ही करेगा ना इतिंग ओके डेई इज ओवर भाई लोग आए हाए 51 के आवरे जोंचुक है इदिए नगे बॉल नाव फ्र नुख दोन टान खेल यहां अच्छा एप पर खेल रहा हुआ है अपर शौट जान एडा यह पता नहीं हमने यहां यह गैप से निकाला यह इधर मार रहा है पता नहीं किया सिन है तब इधर रखते है का बता हुबगे अरे फिर बीदा यह भाई क्या है यार हम तो उधर मार रहे थे सर चली गुपता इस वैक 34 में मैं खेल रहा हूं कि इधर फिल्डर नहीं है तो हम उसका फायर उठाएंगे सर जो फिल्डर सामने है उसके उपर से हम पेलने वाले वाई अशो गुपता भाई लाइन में आगे है ओवर दो विकेड आये इस बार आहा हां चलिए सिंगल निकाले हैं और हमारे साथ रूसो अभी भी बल्लेवाजी कर रहे हैं 24 पे हैं हमने उसको टपका के चले आए हम जिस तरीके से खेल रहे हैं किसी को भी टपका देंगे भाई इस बार स्ट्रेट ड्राइब गैप में है दो रन मिलना चाहिए हमें तीन रन तो नहीं मिलेगा दो रन के साथ खुश और फॉर्टी में पहुंच चुके भाई लेट्स गो एक ही टेस्ट मैच में एक में पचास और फिर से हम फॉर्टी वन में पहुंच चुके हैं करक्ट टाइमिंग हुआ इस बार आई ऐसा टाइम करने के बाद भी चौका नहीं जा रहा है और आप लोग यह बता ना अभी तो स्टेट के मैचिस हो रहे हैं रांजी ट्रॉफी जैसे तो क्या आपको इंटरनाशनल ग्राउंड देखना है लाइसेंस ग्राउंड जैसे मै मैंने पहला मैच इढ़न गार्डन में था तो मैंने मतलब बेंगाॉल जाब मैच इढ़न करा तो आप लोग बता ना यह चीजा और यह शौट का रीपले देखो क्लब का मैसे तक क्लब का इस तो कर सकते हैं इंटरनाशनल स्टेडियम में ठीक है तो तो आप लोग बोलोग बढ़िया शॉट पिछ बाल बढ़िया टाइम किया मैंने यार चौका नहीं जाएगा इतना बढ़ा ग्राउंड है चौका नहीं जाएगा बाई शॉट करीब ले तो ये भी बनता है सर 46 36 बाल में 46 अब ही मैं सेट हो चुका हूं लाश्ट टाइम ना मैंने पचास मारने के बाद थोड़ा ज्यादा ही अग्रेसिव हो गया था इस बार हमें थोड़ा वह देखना है अगर हमारा पचास हो जाए तो हमें जीता के जाना है ठीक है कोशिश करना है फिर अगर हमको अच्छा बॉल करें आउट हो जाया अलग बात है 49 में पहुंच चुके हूटसन है सामने फिल्ट थोड़ा खोला इसने जे दिया रहे इसने तो भाई पैर में अरे भाई थैंक यूँ और भाई सहाब लिए सेकेंड टेस्ट में میरा सेकेंड डेव्यू में तो हग दिया वट सेकंड टेस्ट मैंट में अजिस में दो लगातार 50 के लिए 15 सेकेंड इनिंग में 15 सना कभी इस बहुन आग नहीज आराम से भी बिन आग erms चालीज बॉल में 51 कुछ नहीं है रिनके बॉल में कुछ नहीं है 93 पे 2 काफी बढ़िया पार्टनर्शिप हम दोनों का ग्राउंड डिजबार गैप में है दो मिलेगा किया ना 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 दो नहीं दो नहीं एक ही मिलेगा गुपता जी बैक 43 में 54 पे मैं खेल रहा हूँ शॉट ओके हो जाता यार मुझे कैसे पता कि भाई यह मिस्पिल्ड करने वाला है 44 में 54 यह रिजन खा लिए है यह रिजन खा लिए है अला गैप नहीं दे पाया तो रहा इधर कर लिया शॉट को अब आराम से बैटिंग कर रहा है ठीक है अब भाई मैंने यह लॉप्टेट क्यों नहीं खेला भाई यार भाई शिट छक्का था भाई है इसमें लॉप्टेट खेला मैंने बट यार चलो चौके के साथ ही संतुष्ट भाई यह तो चौका अभी चौका भी नहीं गया इतना वरिया शॉट खेलने के बाद वह फिफ्टीएट भाई मेरे को इतना अपसोस हुआ ना मैंने सोच लिया माइंड में किया अर अगले बॉल तो हम लॉप्टेडी के लिंगे भाई शुक्रिया शुक्रिदर भाई नया बोलर आया है थोड़ा इसका मौज नहीं करेंगे वह भाई लाई नी बिगर गया नाइस शॉट यार बहुत प्यारा दो तीन भी मिल सकता है अई तीन मिल सकता है इस वाल मैं नहीं चोड़ गया शॉट विवेक भाई अब मैंना सेट उचुका हूँ भाई अब मुझे बॉल पुड़ा फुडवाल दिख रहा भाई नाइस दो मिल सकता है फिर से दो मिलेगा तो ले लो भाई फिर से यही आया है और हमें इसे खेलने में बड़ा मजा आ रहा है नाइस एकिक the gap perfect timing, आपर दोरान मिलना चाहिए, बागो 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 नाइस Russo भाई अभी भी 24 में है वाई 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 अभी भी 24 में है, हम 68 में आ चुके है और हमारा intent भी ऐसा है बाट थोड़ा तो रहन मारेगा वो नाइस वीवेक, दो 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 भाग भाई थोरह डिस्की था पर हमने चुरा लिया वाई क्योंकि इसका बॉलना मैं काफी अच्छा खेल रहा हूँ इसलिए मैं अपने पास ट्राइक रएक रख रहा हूँ हमें जब किसी बोलर को तो हम इतना च्छा खेल रहा तो अपने पास try रखना चाहिएे हैं हाँ शॉट बहुत प्यारा बहुत प्यारा फिर से दो मिलेगा और यहां से आया है ओवर दो विकेट पे पर तुम्हारे बॉल में ना कुछ हरकत नहीं हो रहा है स्रीदर भाई बोला जाए तो तो हमें बड़ा मज़ा आ रहा है खेलने में तुम्हारे नाइस ये सिंगेली मि अगर फट्सन बक अन रूसो भाई कैने बिलीव इट रुसो भाई अभी 24 पर है अभी 24 पे अर हुटसन आये हाप नो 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 भाई रन आउट मत करना भाई मैंने गल्ची से कैंसल भी नहीं हो रहा था भाई बज गया बहुत जोर से बज गया भाई के स्रीदर आ चुक है 78 पर हूं मैं अगर्ण खेले ओवर्ड विकेट आके ना थोड़ा बाउंस मिल रहा इसको नाइस सिंगल मिलेगा इसमें अभी रात के दो बज रहा है और हम कर रहे हैं वीडियो स्थ मजा अलग है इसका और कि उस गैप में तो नहीं गया भाई अच्छा हुआ कि कोवर के हाथ में ना चला गया अभी हमने ना फिफ्टी के बाद से मैंने आई थिंग लॉफ्टिट बहुत कम मारे हैं ज्यादा तर मैंने सिंगल डवल किया है असी पहुंच चुका हूं भाई आसाम तो बहुत ल मैं आउट हो चुका है तो यार मोमेंटम मैंने टूता शिट भाई शिट यार पूरा सेंचुरी का चांस था भाई भाई इतना अच्छा मोमेंटम मैंने यार कौन आउट हुआ यह सब देखने गया अरे यार वेल प्लेड यार 68 में 80 सेंचुरी नहीं आया साथ चौके चेस कर दियो भाई लोग हुआ ना चेस हो गया लगता है यह प्लेयर ऑफ दा बैच ओ भाई साहब देवियू में कुछ नहीं कर पाए सेकेंड मैच में फार के रख दिये प्लेयर ऑफ दा मैच न्यू प्लेयर इंदा टाउन ब्रदर भाई साहब पहले इनिंग में पहले इनिंग मेरा नामी नहीं दिखा रहा बैच इती मत कर रहा वाट इस दिस बेंगॉल कहा है यार बेंगॉल का फर्स्ट इनिंग्स में 51 अच्छा मेरे से 74 अच्छा यह 66 मा रहा था ना इसी लिनियर ओ दो तीन बंदे मारे ते 50 बट सेकेंड इनिंग्स में आई थि जीताया भाई इसने टीम को वह भाई लक्स ओपी भाई 65 है जो भी हो भाई हमको मिला है फ्लियर अप दे मैच और अगला मैच है क्लब का फिर से और हमने ना भी थोड़ा रूखो एक सकंद यह भी देखना है कि सिलेक्शन स्टाटस देखना है एक सेकंद है रहे हैं ओके यहां पर दिखा रहा है फिर वेइन कि वे가요 और फ्रहें एंडियन यह सब द お 있다 चोड़ो यह का मैं कप्तान हूं इस्ट इंडिया मोने चंपिंशिपकार और बेंगोड का बेंगोल का का रिखा रहा है यह इंडियन एस्टोसियेशन ट्रॉफी दिखा रहे हैं आपे इंडियन वंडे सील्ड ओ एक्स्पेक्टिंग सिलेक्शन भाई सहाब कुछ और भी आने वाला है भाई वर्ट हम तो इसमें बहुत खुश हो चुग है यार आज का अपीसोड आप लोगो कैसा रगा जरूर बताना कॉमेंट करके वीडियो का अभी तक लाइक नहीं कि तो क्या कर रोगाई जुल्दी से लाइक वाई यह अगर नहीं हो तो सब्सक्राइब कर लो मिलते अगले केरियर मोड एपीसोड में तब तक के लिए बाइबाई स्यू सून